अगले साल होने वाला है T20 world cup 2024, जो शुरू होने वाला है 3 जून से, तो उसका फाइनल होने वाला है 30 जून को और सारी टीमें इस वर्ल्ड कप की तैयारियों में लग चुकी है। हम अक्सर देखते हैं कि जब भी कोई ऐसा बड़ा टूर्नामेंट होता है, वर्ल्ड कप होता है, तब कोई ना कोई टीम का कोई ना कोई पूर्व दिग्गज खिलाड़ी Retirement से वापसी करता है वर्ल्ड कप जैसे टूर्नामेंट खेलने के लिए। हमने देखा जब ओडीआई वर्ल्ड कप हुआ तब बेन स्टोक्स Retirement से उन्होंने वापसी करी वर्ल्ड कप खेलने के लिए। तो अब जब अगले साल T20 world cup होने जा रहे हैं तब कुछ ऐसी ही खबर सामने आ रही है। south africa के पूर्व कप्तान और करेंटली ipl में rcb की फ्रेंचाइजी की कप्तानी कर रहे faf du plessis कर सकते हैं Retirement से वापसी अगले साल होने वाले T20 world cup 2024 खेलने के लिए। जी हाँ, ये बहुत ही बड़ी खबर आ रही है। faf du plessis ने खुद अगले साल T20 world cup खेलने की इच्छा जताई है और इस बारे में उन्होंने south africa के कोच रॉब वॉल्टर से भी बात करी है। रॉब वॉल्टर ने भी यही चीज़ कही है कि faf du plessis की वापसी के दरवाजे अभी बंद नहीं हुए हैं, यानी du plessis अभी भी वापसी कर सकते हैं, ऐसा उनके कोच ने कहा है। आपको पता है आखिरी बार faf du plessis ने south africa के लिए टी ट्वेंटी आई का मुकाबला 2020 में खेला था। उसके बाद जब Retirement ले ली तब तरह तरह के टी ट्वेंटी लीग्स में खेलते हुए हमें अक्सर नजर आते हैं। और अभी जब अबू धाबी में टी टेन लीग चल रही थी तब उस दौरान भी faf du plessis ने यहाँ पे बयान दिया और उसी दौरान उन्होंने अगले साल T20 world cup खेलने की अपनी इच्छा जताई और अपनी फिटनेस पर भी बात करी है। अगर आपको बताएं तो faf du plessis ने कहा कि मेरा मानना है कि मैं अंतर्राष्ट्रीय cricket में भी वापसी कर सकता हूँ। हम पिछले कुछ वर्षों से इस बारे में बात कर रहे हैं। ये सिर्फ अगले साल टी ट्वेंटी विश्व कप के संतुलन का पता लगा रहा है। इसके बारे में मैंने नए कोच से भी बात की है। मैं ये सुनिश्चित करने के लिए बहुत कड़ी मेहनत करता हूँ कि मैं अपने शरीर का देखभाल कर सकूँ ताकि हम इस शानदार खेल को खेल सकें जिसे हम बहुत पसंद करते हैं। जब आप थोड़े बड़े हो जाते हैं तो आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि आप काम में लगे रहे, अन्यथा हैमस्ट्रिंग और शरीर के अन्य अंग उतनी अच्छी तरह से काम नहीं करते हैं। वहाँ बहुत तेज़ दौड़ है और उस स्तर को सुनिश्चित करने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ आप दुनिया के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ियों के खिलाफ खेल सकते हैं। यहाँ पर देखें तो अगर faf du plessis ने अपनी स्टेटमेंट में जो है यहाँ वापसी करने की इच्छा जताई है। अगर आपको बताएं तो फिलहाल जो है faf du plessis 39 years के ऑलरेडी हो चुके हैं, लेकिन उनकी फिटनेस अभी भी काफ़ी ही शानदार है। rcb में हम देखते हैं कि काफ़ी शानदार प्रदर्शन उन्होंने दिखाया है फ्रेंचाइजी के लिए और तब से जो है rcb की कप्तानी कर रहे हैं 2 साल से, 2022 और 2023 सीजन में, और दोनों ही सीजन उनके काफ़ी शानदार भी गए हैं, कप्तानी में भी तो साथ ही बल्ले से भी। 2023 ipl का जो भी हाल ही सीजन हुआ था उसमें तो उन्होंने काफ़ी ही शानदार प्रदर्शन दिखाया। 730 रन उन्होंने बनाए थे 14 मुकाबलों में ही। वरना 2 साल अगर rcb की बात करें तो 2 साल rcb में उन्होंने 1198 रन कुल बना दिए हैं। बहुत ही शानदार प्रदर्शन बल्ले से दिखा रहे हैं और उम्मीद जता रहे कि अगले साल T20 world cup में वापसी करें। अगर ऐसा होता है तो south africa के लिए बहुत ही शानदार बात हुई कि हम सारे जानते हैं du plessis कितने विस्फोटक बल्लेबाज हैं। बाकी du plessis वापस आते हैं तो उस बारे में आपका क्या कहना है फिर से कमेंट जरूर बताइए। अगर toofan sports इस लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।